हेलो दोस्तों, आप सभी लोग का वेलकम है web three blockchain DeFi and game में। तो आज हम लोग इस प्रेजेंटेशन के थ्रू जानेंगे कि वेब थ्री और ब्लॉकचेन के ऊपर गेमिंग और डीफाई से कैसे हम लोग हम लोग अपना बिजनेस को डेवलप कर पाएंगे और इस ब्लॉकचेन इंडस्ट्री में एक अच्छा खासा प्रॉफिट बना पाएंगे। इसके लिए किस किस चीज़ का जानकारी चाहिए और इस पे हम लोगों को अपना बिजनेस डेवलप क्यों करना है, इसके बारे में हर एक चीज़ अपडेट आपको यहाँ से पता चलेगा इस जूम के मीटिंग से। और उसमें गेम क्या इंपॉर्टेंस रखता है उसको भी हम लोग यहाँ पर शेयर करेंगे दोस्तों। तो आगे चलते हैं दोस्तों। ये छोटा सा डिस्क्लेमर है जिसमें मैं बताना चाहता हूँ कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। Ajay Das sir hand raise किए हुआ है। अजय दास सर, कुछ कहना था आपको? सर मैं आपको अनम्यूट का रिक्वेस्ट भेजा हूँ।
नहीं सर, गलती से हैंड रेज हो गया होगा, आप कंटिन्यू कीजिए बाद में।
ठीक है, तो ये छोटा सा डिस्क्लेमर है जिसमें मैं, मैं बताना चाहता हूँ आपको कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। आपको इस, इस ब्लॉकचेन के ऊपर अपना बिजनेस डेवलप करने के लिए खुद का रिसर्च, खुद का इंफॉर्मेशन, खुद का एजुकेशन बहुत ही ज़रूरी है। इसमें आपको हाल्विंग, स्प्लिट कॉन्ट्रैक्ट, कैलकुलेशन, इस सब के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए और सेल्फ रिसर्च बहुत ज़रूरी है दोस्तों। सबसे हम लोग पहले बात करेंगे कि ब्लॉकचेन पे बिजनेस को डेवलप करना क्यों जरूरी है। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है आपको कि जब इंटरनेट आया था दोस्तों, तो इस इंटर, इंटरनेट को जिसने सबसे पहले यूज किया और अपना बिजनेस इंटरनेट पे जिस, जिन्होंने डेवलप किया, आज वह मार्केट के किंग बने हुए हैं और बहुत पैसा कमा रहे हैं। मिलीनियर ट्रिलियनियर्स हो चुके हैं, मिलीनियर बिलियनियर ट्रिलियनियर सब हो चुके हैं दोस्तों। इसमें जो फेमस कंपनियां हैं, गूगल जिसके बारे में सब लोग जानते हैं, अमेजोन सब लोग जानते हैं, फेसबुक सभी लोग जानते हैं दोस्तों। क्यों? क्योंकि 4.4 बिलियन यूजर आज इंटरनेट के पास है दोस्तों। यानी कि हर दूसरा व्यक्ति आज इंटरनेट का यूज कर रहा है। और अभी इंटरनेट का अपडेट वर्जन ब्लॉकचेन हमारे बीच इंट्रोड्यूस हुआ है। तो अगर आपके पास अभी मौका है कि ब्लॉकचेन पे अपना बिजनेस डेवलप करने का, और आप भी आने वाला समय में गूगल, अमेजॉन, फेसबुक ना बने, लेकिन उनका अगर आप वन परसेंट भी बन गए तो आपके आगे मिलीनियर्स लिखा जाएगा। आप बन जाओगे ब्लॉकचेन इंडस्ट्री में मिलीनियर। अगर आप गूगल और अमेजॉन और फेसबुक का सिर्फ वन परसेंट बिजनेस आप डेवलप कर लिए, क्योंकि यह शुरुआती दौर है ब्लॉकचेन का। और आप देख सकते हो कि कहाँ 4.4 बिलियन लोग इंटरनेट के यूजर है और सिर्फ 350 मिलियन लोग ही ब्लॉकचेन का यूजर है दोस्तों। मतलब कितना बड़ा यूथ और कितना बड़ा लोग अभी ब्लॉकचेन के ऊपर आने में समय लगा रहे हैं, बाकी हैं। तो अगर आप पहला ऐसा व्यक्ति हैं जो ब्लॉकचेन के ऊपर आके अपना बिजनेस को डेवलप करेंगे तो सारे लोग आपके साथ कनेक्ट करेंगे। अब इंटरनेट और ब्लॉकचेन के साथ क्या है, इंटरनेट में जो प्रोडक्ट के क्रिएटर है वही पैसा कमाता है, लेकिन ब्लॉकचेन के साथ ऐसा नहीं है। इसमें यूजर भी पैसा कमाता है और क्रिएटर भी पैसा कमाता है, दोनों एक साथ पैसा कमाते हैं दोस्तों। तो यह डिफरेंस है इंटरनेट और ब्लॉकचेन का। तो आप किस प्रकार से ब्लॉकचेन पे अपना बिजनेस डेवलप कर सकते हैं, उसी के बारे में पूरा प्रेजेंटेशन आज होने वाला है। और क्यों आपको ब्लॉकचेन के ऊपर अपना बिजनेस डेवलप करना चाहिए उसका भी जानकारी आपको मिलेगा दोस्तों। क्योंकि आज 50 से प्लस ग्लोबल कंपनियां दोस्तों आज अपना ब्लॉकचेन पे अपने डाटा को लेके जा चुकी है दोस्तों, जिसमें अलग-अलग सेक्टर है। आप बैंक और फाइनेंस की बात करें, आप सप्लाई चेन की बात करें, आप हेल्थ केयर की बात करें, इंश्योरेंस की बात करें, एनर्जी की बात करें, रियल एस्टेट की बात करें, ट्रेड की बात करें, गवर्नमेंट की बात करें, सब के सब सेक्टर आज ब्लॉकचेन का यूज कर रहे हैं। अगर हम लोग पीछे रह गए तो हम लोग काफी पीछे हो जाएंगे, क्योंकि ब्लॉकचेन बहुत तेजी से ग्रोथ कर रहा है मार्केट के अंदर पे। अगर हम लोग इसको एक्सेप्ट करने में जरा सा भी लेट हो गए तो हम लोग काफी लोगों से पीछे हो जाएंगे दोस्तों। तो हम लोगों को क्या करना है, ब्लॉकचेन के ऊपर अपना बिजनेस को डेवलप करना है और इस पे काम करना है। ब्लॉकचेन के ऊपर अपना बिजनेस को डेवलप करने के लिए हम लोगों को काम करना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो एक बार कंफर्म कीजिएगा मेरा वॉइस क्लियर है? हाँ, वॉइस क्लियर है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब आता है गेमिंग।
देखिए, ब्लॉकचेन के ऊपर अगर आपको अपना बिजनेस डेवलप करना है तो वेब थ्री गेम को आपको एज ए मार्केटिंग टूल्स की तरह यूज करना पड़ेगा। और वेब थ्री और गेमिंग से आप एक अच्छा खासा बिजनेस डेवलप कर पाओगे ब्लॉकचेन के ऊपर, जैसे टोन ने किया, टैप स्वाइप ने किया और हैमस्टर ने किया। इनका जो क्रिएटर है बहुत पैसा कमा रहा है और इसका यूजर भी कहीं ना कहीं पैसा कमा रहा है दोस्तों। उसी प्रकार से इस प्रकार का एग्जाम्पल के ऊपर आपके पास भी एक ऐसा free to earn crypto play to earn game है जिसपे आप भी ब्लॉकचेन के ऊपर अपना बिजनेस को डेवलप कर सकते हैं इस चीज को यूज करके दोस्तों। आज अगर हम लोग बैटल्स बुल की बात करें दोस्तों, तो इसमें जो कस्टमर इस जो आएंगे उनको जो एयर ड्रॉप मिलेगा वो आपको एक से पंद्रह सितंबर के बीच में मिलने वाला है। इसके जो यूजर है उसको एयर ड्रॉप फ्री में मिलने वाला है। वो एक से एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख के बीच में मिलने वाला है सितंबर महीने में। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, अर्न पर आवर को इंक्रीज करना पड़ेगा दोस्तों। Earn per hour most important है बैटल बुल गेम में। और साथ ही साथ हर एक टास्क को पूरा करना पड़ेगा और रैंक को भी इंक्रीज करना पड़ेगा, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है एयर ड्रॉप के लिए दोस्तों। तो टास्क क्या है दोस्तों, टास्क में आपको डेली रिवॉर्ड मिलेगा, आपको दस व्यक्ति को कहीं ना कहीं रेफर करना पड़ेगा, ये भी अनिवार्य है। प्रोमो कोड आप लोगों ने यूज किया, अभी खत्म हो चुका है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। smart wallet को डाउनलोड करना है, क्रिएट करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ब्लॉकचेन को चूज करना, डाउनलोड करना मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसी प्रकार से हर एक टास्क, चाहे वह एक्स हो, यूट्यूब हो, इंस्टा हो, टिकटॉक है, डिस्कॉर्ड हो, हर एक चीज को आपको यूज करना और सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट है। और पच्चीस पच्चीस हजार गेम यूरो क्लेम करना इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो यहाँ पर बताया जा रहा है दोस्तों air drop is coming soon, आप देख सकते हो air drop is coming soon. और यहाँ पर बताया जा रहा है आपको कि air drop you will be able to exchange your earn per hour for bull split token. To do this your need complete all task, यानी कि अर्न सेक्शन का जो भी टास्क है उसको सबको कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी आपको एयर ड्रॉप मिलेगा। इसमें दस व्यक्ति रेफर करने का जो टास्क है वो भी ऐड है।
यानी कि जो जो भी व्यक्ति <clears throat> दस व्यक्ति को रेफर नहीं किए हैं या नहीं कर पाए हैं, शायद उनको एयर ड्रॉप ना मिले। अगर आपको एयर ड्रॉप लेना है तो कम से कम दस अकाउंट आपको अपने द्वारा रजिस्टर करना पड़ेगा। ये गेम का रूल है और गेम का जो टास्क है इसे पूरा करना जरूरी है। दूसरा, मिनिमम अर्न पर आवर दस हजार होना चाहिए अगर आपको एयर ड्रॉप लेना है तो। कितना? दस हजार कम से कम होना चाहिए। इससे नीचे अगर आपका रहेगा तो शायद एयर ड्रॉप आपको ना मिले। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये दो टास्क आपको पूरा करना है, ठीक है। Indicate how much earn per hour you want to exchange. आपको बहुत जल्द दिखाया जाएगा, बताया जाएगा कि कितना अर्न पर आवर से कितना bull token आपको मिलेगा, बहुत जल्द आपको पता चलेगा दोस्तों। ग्यारह दिन बचा हुआ है हम लोगों का एयर ड्रॉप के लिए। डेट ऊपर नीचे भी हो सकता है, ये चीज मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसलिए कोई भी चीज को आप फिक्स मत रखिएगा, क्योंकि ब्लॉकचेन के ऊपर प्रोजेक्ट डेवलप हो रहा है। अगर कुछ भी उन्नीस बीस होता है तो कम कहीं ना कहीं डिले करना पड़ता है दोस्तों। कंपनी टेस्टिंग करेगा दो तारीख को, उसको उसमें कुछ बग निकल गया तो उसको तो सुधारने के लिए टाइम लेना पड़ेगा। इसीलिए जब तक आ नहीं जाता तब तक हम लोग इसको फिक्स नहीं मानेगा कि ये डेट फिक्स है, क्योंकि अगर टेस्टिंग में कुछ कमी निकल गया तो फिर डेट बढ़ना पड़ेगा। लेकिन दो तारीख को एयर ड्रॉप कंफर्म आएगा, नाइन्टी परसेंट है जो एयर ड्रॉप कंफर्म आएगा दोस्तों। तो ये जो टास्क मैंने बताया इस पे आप सभी लोग को फोकस करना पड़ेगा। अगर इसने अभी तक नहीं किया वो सभी लोग कर ले, अगर आपको bull token free air drop में चाहिए तो दोस्तों। आगे चलते हैं, जिस एयर ड्रॉप का हम लोग वेट कर रहे हैं दो तारीख को आने वाला है, जिसकी सप्लाई सिर्फ एक करोड़ होने वाली है। सिर्फ एक करोड़ bull token डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है लगभग सत्रह अठारह लाख लोगों के साथ। हंड्रेड परसेंट डिस्ट्रीब्यूट होगा दोस्तों पब्लिक के साथ, इसमें कोई भी एक भी परसेंट कंपनी नहीं रखेगा। हंड्रेड मिलियन का टारगेट है दोस्तों bull token डिस्ट्रीब्यूट करने का, और लिस्टिंग प्राइस zero point one cent है। अगर आईएनआर में बात करूं तो सात से आठ रुपए लिस्टिंग प्राइस होने वाला है। बाकी सप्लाई और डिमांड को देखते हुए रेट इंक्रीज होने का हंड्रेड परसेंट नहीं नाइन्टी फाइव परसेंट चांस है दोस्तों। और जो bull token हम लोगों को मिलेगा वो सिर्फ बाई सेल के लिए नहीं है, वो एक्सचेंज पे सिर्फ ट्रेड नहीं होगा, उसका चार यूटिलिटी कंपनी ने बनाया है। सबसे पहले Ultima गेम में उसका यूज होगा, एक्सचेंज पर तो ट्रेड होगा ही, बाई और सेल तो होगा bull token, और साथ ही साथ फ्यूचर ट्रेडिंग में भी यूज होगा bull token का। और आप इसके साथ स्प्लिटिंग कर सकते हो। स्प्लिटिंग क्या होता है दोस्तों? स्प्लिटिंग एक मेथड है कि smart blockchain पे bull token को होल्ड करने के ऊपर, फ्रीज करने के ऊपर smart blockchain का एक पावरफुल टोकन Ultima में रिवॉर्ड प्राप्त करना, उसी को बोलते हैं हम लोग स्प्लिटिंग।
तो स्प्लिटिंग जो आने वाला है वह smart blockchain के ऊपर एक डेलीगेटेड लिक्विडिटी पूल बना हुआ है, एक ऐसा वॉलेट जो कुछ टोकन से भरा होगा और इसका पूरा कंट्रोल ब्लॉकचेन करने वाला है और इसके अंदर से टोकन डिस्ट्रीब्यूट होके bull token के सभी होल्डर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है दोस्तों। यहाँ पे इसका अमाउंट कुछ भी हो सकता है। अब जो Ultima डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है उसकी सप्लाई सिर्फ एक लाख है, अट्ठाईस हजार अवेलेबल सप्लाई यानी कि सर्कुलेट हो रही है। टोटल एक लाख सप्लाई है, इसमें से अट्ठाईस हजार सप्लाई अवेलेबल है मार्केट के अंदर पे। बाकी एक लाख होने में कम से कम काफी समय लगेगा एक लाख आने में दोस्तों, क्योंकि हाल्विंग रूल से आ रही है। फोर मिलियन ट्रांजेक्शन हो चुका है और लगभग सात हजार पाँच सौ के रे, रेट पे ट्रेड हो रहा है Ultima. और जो bull token के रूप में हमें Ultima में रिवॉर्ड मिलेगा वो सटीक से ऑडिट है, कॉइन्स मार्केट कैप पे वेरीफाइड है, चार एक्सचेंज पे ट्रेड हो रहा है, सत्ताईस हजार होल्डर्स हैं, हंड्रेड मिलियन का मार्केट कैप है, दु-, दुनिया में बीस हजार crypto currency है, इसमें से टॉप थ्री हंड्रेड पे रैंकिंग है इसका, थ्री मिलियन का वॉल्यूम हर चौबीस घंटे में जनरेट करता है दोस्तों। अब हम लोग आते हैं स्प्लिटिंग के ऊपर दोस्तों। स्प्लिटिंग किस प्रकार से आपको प्रॉफिट देगा दोस्तों? तो देखिए स्प्लिटिंग क्या है दोस्तों। स्प्लिटिंग हाइब्रिड मॉडल है, माइनिंग प्लस स्टेकिंग का। अब देखिए माइनिंग जो शब्द है वो बिटकॉइन यूज करता है, माइनिंग प्रूफ ऑफ वर्क करता है, और इथीरियम जो है स्टेकिंग करता है दोस्तों, प्रूफ ऑफ स्टेक पे काम करता है। अब माइनिंग से बिटकॉइन मार्केट में आता है, यानी कि 450 टोकन जो पर डे बिटकॉइन दे रहा है मार्केट में, ये माइनिंग के थ्रू आता है। माइनिंग माइनर जो होता है माइन करता है सुपर कंप्यूटर के द्वारा, बहुत सारा उसका सेटअप होता है, माइन होता है, कुछ कुछ वॉल्यूम में उसको रिवॉर्ड मिलता है, जिससे क्या होता है टोकन मार्केट में आता है दोस्तों। तो टोटल जो मैक्स सप्लाई है बिटकॉइन का दो करोड़ दस लाख है। डेली जो सप्लाई है 450 बिटकॉइन पर डे आता है, और चार साल की हाल्विंग रूल है, यानी कि जो रिवॉर्ड है 450 btc का पर डे वो हर चार साल में हाफ होता है दोस्तों, इसको हाल्विंग बोलते हैं। और सप्लाई का कोई रिड्यूस नहीं होता, यानी कि जो टोकन मार्केट में आ गया वो मार्केट में ही रहेगा, उसका कोई भी बर्निंग और फ्रीजिंग रूल नहीं है। जब बर्निंग फ्रीजिंग नहीं होगा तो कोई लॉकअप पीरियड भी नहीं होगा कि क्या लॉकअप होगा। बिटकॉइन में अगर आप प्रॉफिट बनाना चाहते हो बिटकॉइन का माइन करके, तो लगभग तीस हजार डॉलर का आपके पास बजट होना चाहिए, और आपका जो बारह मंथ में छत्तीस मंथ से लेके बहत्तर मंथ में सिर्फ तीस परसेंट का प्रॉफिट आप बुक कर सकते हो दोस्तों यहाँ पे। उसी के साथ अगर आप इथीरियम के साथ स्टेकिंग करना चाहते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो बत्तीस इथीरियम के साथ आपको सोलो स्टेकिंग शुरू करना पड़ेगा। दो सौ मंथ में आप सिर्फ चार से छह परसेंट का ईयरली प्रॉफिट बनाओगे।
और 20 दिन का इसका अनलॉक पीरियड है। हाल्विंग रूल कुछ नहीं है क्योंकि अनलिमिटेड सप्लाई है, कितना भी सप्लाई इथेरियम का आ सकता है, इसमें कोई कंट्रोल नहीं है दोस्तों, इसीलिए हाल्विंग रूल इसका नहीं है। अब जिस प्रोजेक्ट के ऊपर मैं बिजनेस डेवलप करने के ऊपर मैं बात कर रहा हूं वो Ultima, ये स्टेकिंग मेथड से मार्केट में आता है, delegated proof of stake method से मार्केट में आता है और 25 टोकन डेली मार्केट में आता है delegated proof of stake method से दोस्तों। उसमें हाल्विंग 12 मंथ में होती है, यानी कि 25 टोकन 12 हो जाएगा 12 मंथ के बाद, फिर 12 मंथ के बाद 6 हो जाएगा, या इस-, इसके वजह से सप्लाई मार्केट में कम होते जाएगा, जिसके बाद डिमांड हल्का हल्का बढ़ते जाएगा दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पे 5% फ्रीजिंग फीस था, लेकिन इसको हटा के 1% बर्निंग फीस कर दिया गया और 12 मंथ में अनलॉक आप कर सकते हो और 10 मिनट में भी अनलॉक कर सकते हो। दो मेथड यहाँ पर यूज होता है दोस्तों। अगर आप Ultima के साथ स्प्लिटिंग करना चाहते हो उसके लिए आपको 6 से 36 महीना में आप 30 से 300% का प्रॉफिट बुक कर सकते हो या प्रॉफिट निकाल सकते हो। कंपनी देगा नहीं आपको, आप आपको निकालना पड़ेगा। जैसे आप सोच रहे हो कि मैं Ultima की स्प्लिटिंग कर रहा हूं और 300% मुझे कंपनी मुझे देगा, Ultima उतना प्रॉफिट आपको बनाएगा। अगर आप प्रॉफिट निकालोगे तो आपका प्रॉफिट होगा, नहीं निकाल पाओगे तो नहीं, नहीं आपका प्रॉफिट नहीं हो पाएगा दोस्तों। और आप Ultima के साथ स्प्लिटिंग करना चाहते हो तो ये बिल्कुल मुफ्त है, फ्री में आप स्प्लिटिंग कर सकते हो। एक भी रुपया आप जेब से खर्च आपको नहीं करना है, बिना खर्च किए आप Ultima के साथ स्प्लिटिंग आप कर सकते हो दोस्तों। कैसे, उसके लिए हम लोग आगे बात करते हैं। तो अगर आपको फ्री स्प्लिटिंग करना है Ultima का, तो सबसे पहला जो मैंने आपको बताया कि जो आपको bull token मिलेगा उसे क्या करोगे आप, smart wallet में फ्रीज करोगे और उसको, उससे आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो स्प्लिटिंग के थ्रू आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो bull token आपने छोटा मोटा टास्क पूरा करके आपने प्राप्त किया, उसको आप smart wallet में फ्रीज किए और आराम से Ultima में रिवॉर्ड प्राप्त कर रहे हो, स्प्लिटिंग आप आराम से कर रहे हो दोस्तों। लेकिन दूसरा तरीका मैं बताता हूं जिससे आप बिजनेस भी डेवलप कर सकते हो। सबसे पहले तो आप बेटस बुल से आपने बहुत सारे लोगों के बीच में अपने आप को लेके गए, अपने बिजनेस को लेके गए, अपने ब्लॉकचेन को लेके गए दोस्तों। और आप क्या करना है, उसके साथ बिजनेस डेवलप करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Ultima का दूसरा प्रोडक्ट जो बूस्टर स्प्लिट प्रोजेक्ट है, बूस्टर स्प्लिट प्रोजेक्ट किस प्रकार से बाय होता है, बूस्टर स्प्लिट प्रोजेक्ट का जो रेट है 220 यूरो से लेके 1,10,000 यूरो तक का है दोस्तों। यहाँ पे फिलहाल जो स्क्रीनशॉट है यह 10 गुना एक्स्ट्रा के साथ है, लेकिन अभी 10 गुना एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा है, 9.8 गुना एक्स्ट्रा मिल रहा है दोस्तों। लेकिन हम लोग फिलहाल 10 गुना के साथ ही समझाते हैं जिससे आपको समझ में आए कि अगर कोई भी कस्टमर को आप, चाहे बेटर स्कूल के कोई भी कस्टमर 220 यूरो के वैल्यू का Ultima बाई करता है और bull token के जैसा smart wallet में वन ईयर के लिए सिर्फ फ्रीज करता है दोस्तों, तो उसे 0.1 बूस्टर स्प्लिट मिलेगा और साथ ही साथ 220 यूरो का वैल्यू का Ultima भी उसके वॉलेट में फ्रीज हो जाएगा। इसी प्रकार से अलग अलग पैकेज है दोस्तों, और अलग अलग पैकेज की वैल्यू का 550 यूरो का Ultima फ्रीज करना पड़ेगा वन ईयर के लिए ये पैकेज लेने के लिए। 1100 यूरो का 0.5 बूस्टर स्प्लिट लेने के लिए 1100 यूरो के वैल्यू का Ultima smart wallet में सिर्फ फ्रीज करना पड़ेगा, ये पैकेज उसको मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक लाख दस हजार यूरो का वैल्यू का उसको फ्रीज करना पड़ेगा Ultima, और 50 उसको कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू का मिल जाएगा दोस्तों। और जो बूस्टर स्प्लिट का जो कॉन्ट्रैक्ट उसको मिल रहा है Ultima का फ्रीजिंग के बदले, ये क्या है दोस्तों, इस इसका जो यूटिलिटी आपके सामने है। सबसे पहला दोस्तों यहाँ पे कि आप इसको पे आउट कर सकते हो और इसको smart wallet में फ्रीज कर सकते हो और इसके बदले आपको Ultima रिवॉर्ड में मिलेगा। ये बूस्टर स्प्लिट एक्सचेंज पे ट्रेड करेगा, gate dot I O, MEXC, coin W, coin D C X, coin store, इस पे ट्रेड करने वाला है। यानी कि बाई भी कर सकते हो, सेल भी कर सकते हो आप, यानी जो आपको मिला है उसको आप सेल भी कर सकते हो। मार्केट रेट जो होगा, जो आपको पसंद होगा उससे आप सेल कर सकते हो। साथ ही साथ फ्यूचर ट्रेडिंग में इसका यूज होने वाला है दोस्तों, और साथ ही साथ आप Ultima में रिवॉर्ड भी प्राप्त कर सकते हो। ये बूस्टर स्प्लिट का यूटिलिटी है। आगे हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा कैलकुलेशन, किस प्रकार से आपको प्रॉफिट को कैलकुलेशन करना है। अब देखिए यहाँ पे डे वन का ये रिवॉर्ड है। डे वन में एक व्यक्ति ने एक Ultima को फ्रीज किया दोस्तों, तो उसके ऊपर जो इंटरेस्ट आया उसको zero point double zero one three one five Ultima का उसको इंटरेस्ट आया एक Ultima फ्रीज करने पे। और एक Ultima का जो वैल्यू है अभी पचहत्तर सौ डॉलर है, और zero point zero zero one three one five Ultima को मार्केट रेट से कैलकुलेट करेंगे तो लगभग नाइन डॉलर का होता है। अब क्या किया, रिवॉर्ड को उसने दोबारा से फ्रीज किया। अब उसका फ्रीजिंग अमाउंट कितना हो गया, one Ultima point zero zero one three one five Ultima उसको फ्रीज हो गया। तो इसका जो वैल्यू हो गया लगभग सात हजार पांच सौ नौ हो गया। और एक Ultima के वैल्यू कितना था, सात हजार पांच सौ हो गया दोस्तों। इसमें जो उसका खर्च हुआ फ्रीजिंग करने में दो लाख तीन हजार एनर्जी फ्रीज हुआ और नौ सौ बहत्तर बैंडविड्थ फ्रीज हुआ, और स्मार्ट उसका एक भी नहीं कटा दोस्तों, क्योंकि उसका फ्रीजिंग है यहाँ पे। एक मिनट, अब दूसरे दिन क्या हुआ दोस्तों, पहला दिन का प्रॉफिट नौ डॉलर और उसका जो पोर्टफोलियो बना, वन ईयर का फ्रीजिंग का जो पोर्टफोलियो बना वो बना सात हजार पाँच सौ नौ डॉलर का उसका पोर्टफोलियो बना दोस्तों। इन्वेस्टमेंट में प्रॉफिट नहीं, पोर्टफोलियो देखते हैं। दूसरा दिन आते हैं दोस्तों, एक Ultima उसने फ्रीज किया था और एक Ultima फ्रीज करने पे उसको जो रिवॉर्ड मिला वो दोबारा से मिला zero point zero zero one three two five Ultima का, लगभग दस डॉलर का उसको वैल्यू का Ultima मिला दोस्तों। और साथ ही साथ एक Ultima वन ईयर के लिए फ्रीज करने के बदले उसको लगभग three point four booster split भी मिला फ्री ऑफ कॉस्ट में फ्रीजिंग करने के बदले, क्योंकि वह वन ईयर के लिए फ्रीज किया था और बूस्टर स्प्लिट मैंने बताया कि उसको three point four booster split मिला, तो वहाँ से जो उसको इंटरेस्ट मिला लगभग इक्कीस डॉलर का इंटरेस्ट मिला, zero point double zero two seven six two Ultima का उसको इंटरेस्ट मिला बूस्टर स्प्लिट से वन ईयर Ultima फ्रीज करने के बदले। अब उसका जो प्रॉफिट हुआ वो हुआ zero point double zero four Ultima, यानी कि Ultima पूल से जो उसको प्रॉफिट हुआ zero point double zero one three two five और zero point double zero two seven six two Ultima pool से और बूस्टर पूल से। और फिर क्या किया उसने, फ्रीज कर दिया इस चीज को दोस्तों। उसने क्या किया, फिर से वापस जमा कर दिया Ultima पूल में। अब उसका जो पोर्टफोलियो हो गया one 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 Ultima plus zero point double zero five four zero four Ultima का, इसकी वैल्यू कितनी हो गई आठ हजार तीन सौ डॉलर। और पहले एक Ultima की वैल्यू कितनी हो गई रेट बढ़ने पे सात हजार नौ सौ साठ डॉलर। अभी उसका पोर्टफोलियो कितना हो गया तीन सौ पांच डॉलर का दोस्तों। तो उसका पोर्टफोलियो कितना था सिर्फ दस डॉलर का, यानी कि Ultima के रेट में वृद्धि और कंपाउंड इंटरेस्ट से उस, उसने सिर्फ एक दिन में पाँच सौ तीस डॉलर का पोर्टफोलियो अपना बना लिया दोस्तों। और उसका पास लगभग पचास हजार स्मार्ट कॉइन एनर्जी में और पांच हजार स्मार्ट कॉइन बैंडविड्थ में फ्रीज था, तो ट्रांजेक्शन के लिए एक भी स्मार्ट कॉइन उसको नहीं लगा, हर एक ट्रांजेक्शन उसका मुफ्त में हुआ दोस्तों। तो इस प्रकार से अगर हम लोग भी छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट से इस प्रकार से यूज करेंगे तो अच्छा खासा पोर्टफोलियो हम लोग भी बना सकते हैं वन ईयर के अंदर पे दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा यहाँ पे जो भी कैलकुलेशन है। अब मैं आपको एक कैलकुलेशन बताता हूँ कि किस प्रकार से आप प्रॉफिट और भी आसानी से बुक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग आते हैं पैकेज के ऊपर। अभी जो आपके सामने पैकेज मैंने आपको बताया बूस्टर स्प्लिट का, कि 220 यूरो का पैकेज है, 0.1 उसको मिल रहा है। अब मैं आपको एक तरीका बताता हूँ किस प्रकार से आपको काम करने की जरूरत है जिससे आप हमेशा प्रॉफिट बुक करने वाले हो, ठीक है, प्रॉफिट निकालने वाले हो दोस्तों। क्योंकि मैंने बताया आपको कि जिसनो जिन्होंने 509 डॉलर का प्रॉफिट बनाया, पोर्टफोलियो बनाया, उसको कंपनी ने बना के नहीं दिया। कंपनी के पास सिर्फ प्रोडक्ट है, उसको कैसे यूज करना है वो आप ही को पता होना चाहिए। अगर आप इसको गलत तरीका से यूज करोगे तो खुद का ही होगा, नुकसान होगा। इसको सही तरीका से यूज करोगे तो खुद का ही प्रॉफिट होगा। क्योंकि प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी आपको बना कर देने वाला नहीं है, कंपनी आपको देने वाला नहीं है। कंपनी तो चाहेगा कि हमेशा आपका लॉस हो, तभी ना कंपनी का प्रॉफिट होगा। कोई भी अगर कंपनी क्या चाहता है कि अगर मेरा कोई कोई लॉस करेगा तभी ना कोई ना कोई प्रॉफिट करेगा। तो हम लोगों को प्रॉफिट बनाना पड़ेगा। बनाने के लिए उसका उसका जो राइट चीज है, उसका जो सही चीज है, उसका यूज करना पड़ेगा। और उसका कौन बता पाएगा आपको? कोई नहीं बताएगा। खुद से समझना पड़ेगा, खुद से सीखना पड़ेगा। जब तक आप खुद से नहीं सीखोगे, दूसरे पे डिपेंड रहोगे, चाहे वो आपके अपलाइन हो, चाहे कोई भी हो, दोस्त यार परिवार, दूसरे के कंधे पर रख के बंदूक चलाओगे, कभी भी निशाना सही लगने वाला नहीं है। उसी प्रकार से दूसरे के भरोसे पर रह के इन्वेस्टमेंट करोगे, कभी भी प्रॉफिट नहीं बना पाओगे दोस्तों। ये मेरा तीन साल का एक्सपीरियंस है, मैं आपको बता रहा हूँ आपको। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अगर आपने मान लिया जाए कि 220 यूरो का पैकेज प्लान किया है, ठीक है, या आपने प्लान करवाया है किसी व्यक्ति को कि मुझे 220 यूरो का पैकेज किसी व्यक्ति को बताना है, जिससे मैं अपना बिजनेस को डेवलप कर सकूँ, smart wallet के ऊपर अपना बिजनेस को डेवलप कर सकूँ, ठीक है। तो ऐसा आपको करना पड़ेगा। यहाँ पर दो चीज आपको करना पड़ेगा जिसको ध्यान से समझिएगा। मैं भी इस इस पैकेज को सभी लोग ध्यान से सुन समझ समझ लीजिएगा और अपना आंख में बैठा लीजिएगा, क्योंकि मैं दूसरे फोन से अपना स्क्रीन शेयर करने वाला हूँ और आपको कैलकुलेशन बताने वाला हूँ दोस्तों, हर एक चीज। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं अभी बताने वाला हूँ, काफी ध्यान से आप इस चीज को समझिएगा, तभी आप प्रॉफिट बना पाइएगा दोस्तों। ये रिसर्च पूरा लगा है, मेहनत लगा है, तभी मैं आपको बता पा रहा हूँ।
अब देखिए, आपको दो सौ यू बीस यूरो का पैकेज लेना है। 220 यूरो का मतलब होता है ढाई सौ डॉलर ऑलमोस्ट। तो आपको 220 यूरो को 220 यूरो का पैकेज लेने के लिए आपको ढाई सौ डॉलर का, ढाई सौ यूएसडीटी का आपको, अगर आईएनआर की बात करें तो ढाई सौ गुना आप 91 या 92 कर लीजिएगा, जो बाइनेंस का रेट चल रहा है आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, इससे आपको आईएनआर में वैल्यू पता चल जाएगा दोस्तों। लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर आपने 220 यूरो का पैकेज लिया तो उसके लिए कितना Ultima का जरूरत पड़ेगा आपको, लगभग 0.0319 Ultima सात हजार आठ सौ बाईस रुपए डॉलर के रेट से आपको फ्रीज करना पड़ेगा, तब 220 यूरो का 0.1 ऑलमोस्ट आपको बूस्टर स्प्लिट मिलने वाला है दोस्तों, गिफ्ट में फ्रीज करने के लिए, वन ईयर के लिए फ्रीज करने के लिए ये पैकेज आपको मिलने वाला 0.1 का। अब यहाँ पे आपको दो चीज करने की जरूरत है। सबसे पहला, अगर आपको पैकेज लेना है 220 यूरो का, ठीक है, तो आपको यहाँ पे 220 यूरो का वन ईयर के लिए आपको Ultima खरीदना पड़ेगा। आपका बजट अगर 220 यूरो का है तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर अपने बजट को डिवाइड करना पड़ेगा। क्यों डिवाइड करना, बजट करना बहुत जरूरी है। अगर आप अपना पैसा एक जगह पर रख लीजिएगा तो उस पैसे से आपका कंट्रोल खत्म हो जाएगा, फिर आप क्या कर सकते हो, प्रॉफिट नहीं बना पाओगे दोस्तों। ये प्रॉफिट बनाने के समय आएगा, प्रॉफिट नहीं बना पाओगे। अगर आपका बजट 220 यूरो का है तो आपको अपने पैसे को डिवाइड करना पड़ेगा। अगर आपका बजट पचास हजार का है, आपको अपने पैसे को डिवाइड करना पड़ेगा। अगर आपका बजट एक लाख का है, पाँच लाख का है, दस लाख का है, पचास लाख का है, आपको अपना बजट को डिवाइड करना पड़ेगा, उसको दो टुकड़े में करना पड़ेगा दोस्तों। पहला टुकड़ा यानी कि 110 यूरो, 110 यूरो, दूसरा टुकड़ा 110 यूरो हुआ 250 यूरो। तो 110 यूरो के Ultima को आपको क्या करना पड़ेगा, वन ईयर के लिए फ्रीज करके बूस्टर स्प्लिट के साथ आपको जाना पड़ेगा और उसको बाई कर लेना पड़ेगा दोस्तों। अगर आपका बजट एक लाख का है तो आपको 550 यूरो का Ultima वन ईयर के लिए फ्रीज करना पड़ेगा और आपको बूस्टर स्प्लिट के साथ जाना पड़ेगा दोस्तों, जो आपको प्रॉफिट देने वाला। और दूसरा हिस्सा आपको 110 यूरो का Ultima बाय करना पड़ेगा, जिसकी मार्केट वैल्यू आपको zero point zero one two seven मिल जाएगा। इसको क्या करना है दोस्तों, इसको आपको लगभग 10 मिनट वाले Ultima फ्रीजिंग के साथ लेके जाना पड़ेगा दोस्तों। अब यहाँ पे वन ईयर के बीच में कभी भी Ultima 7800 से लेके 14000 तक जाता है तो आपको क्या करना है, इस 110 यूरो का वैल्यू का Ultima के साथ आपको प्रॉफिट बुक करना है दोस्तों। तो आपका जो वन ईयर के लिए Ultima है वो ऑटोमेटिक प्रॉफिट में चला जाएगा। फिर आपको उसके लिए एक भी परसेंट का टेंशन नहीं है, क्योंकि आपने यहाँ से प्रॉफिट बुक कर लिया। क्योंकि अगर आप क्रिप्टो में हो तो क्रिप्टो में ट्रेडर फिलहाल बहुत पैसा कमा रहे हैं, तो आपको ट्रेडर भी बनना पड़ेगा, इन्वेस्टर भी बनना पड़ेगा। Short time profit, long time profit, दोनों माइंडसेट से आपको बिजनेस में आना पड़ेगा, ठीक है। और इस प्रकार से विशेष ट्रेनिंग आपको सिर्फ एक्टिव अपलाइन ही बता पाएगा, क्योंकि आप अगर अपने किसी भी साथ, किसी के साथ भी अगर आप बिजनेस स्टार्ट कर लोगे, इतना डीपली आपको कोई बता नहीं पाएगा। उसके लिए एक अच्छा अपलाइन जिसका एक्सपीरियंस अच्छा खासा हो मार्केट के अंदर पे, वही इस प्रकार का ट्रिक, उसी प्रकार से प्लानिंग आपके साथ शेयर करेगा और सिर्फ आपके प्रॉफिट के बारे में बात करेगा, नहीं तो सिर्फ अपने प्रॉफिट के बारे में बात करते हैं लोग, ठीक है। तो जो मैंने अभी बताया आपको शॉर्ट तरीके से, इसको आपको समझ में आना पड़ेगा। आपका बजट जो भी है, चाहे वो 550 यूरो का हो, चाहे वो 1100 यूरो का हो, चाहे वो 220 यूरो का हो, आपको अपने फंड को डिवाइड करना ही पड़ेगा दोस्तों, तभी आप प्रॉफिट बना पाओगे सही समय पे, सही वार। अगर आप इसको डिवाइड नहीं करोगे, 550 यूरो का प्रॉफिट है और 550 यूरो का ही आप वन ईयर के या फ्रीजिंग करते हो और आप 550 यूरो का ही बूस्टर स्प्लिट लेते हो, तो आपको प्रॉफिट आप वन ईयर के लिए बाद एक्सपेक्ट कर सकते हो, और जो इंटरेस्ट आ रहा है थोड़ा बहुत उसके साथ आप प्रॉफिट बना सकते हो दोस्तों। लेकिन अगर आप यहाँ पे डिवाइड करोगे आप, क्योंकि Ultima की सप्लाई सिर्फ 1 लाख है, 1 लाख मार्केट में Ultima ही बनने वाला है और सिर्फ 28,000 मार्केट में अवेलेबल सप्लाई है। ultima token का रेट ग्रोथ 100% होने वाला है, ये 7 से 14 100% जाने वाला है दोस्तों। अगर इस 7 से 14 के बीच में अगर हमारे पास Ultima नहीं रहेगा तो कौन प्रॉफिट बनाएगा दोस्तों? जो ट्रेडर प्रॉफिट बनाएगा। हम तो ट्रेडर नहीं है, हम तो इन्वेस्ट करके बैठे हुए हैं।
तो अगर आपको अपने वन ईयर के लिए Ultima को प्रॉफिट बनाना पड़ेगा तो इस प्रकार से आपको प्लानिंग के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। आपको डिवाइड करना पड़ेगा एक पार्ट ट्रेडिंग के साथ, दस मिनट के लिए Ultima फ्रीजिंग के साथ, और एक हिस्सा वन ईयर के लिए Ultima फ्रीजिंग के साथ आपको आगे बढ़ना पड़ेगा दोस्तों। तब आप देखो क्या प्रॉफिट बनाते हो आप, उसके बाद हमसे मिलना आप, ठीक है। तो बाकी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हर एक चीज को आप लोगों ने ध्यान से सुना। अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन होता है तो आप जरूर पूछिए, मैं उसको आंसर देने की कोशिश करूंगा। और थोड़ा जल्दी हैंड रेज कीजिए, नहीं तो फिर मैं दूसरा व्यक्ति को इनवाइट करूंगा। हाँ sir, Ajay Das sir, most welcome आपका। मैं आपको अनम्यूट करके भेज रहा हूँ। Ajay Das sir most welcome आपका।
हेलो।
जी सर।
आ, सर क्वेश्चन तो कुछ नहीं है, आज का मीटिंग बहुत ही ज़बरदस्त रहा और साथ साथ जो हम लोगों के बीच जो एयरड्रॉप मिलने का अपडेट आया है, इससे थोड़े लोग तो नाराज भी हैं और थोड़े लोग खुशी भी है कि अपडेट नज़दीक आ रहा है। तो जैसा फिर भी मैं सबको बोलना चाहूँगा कि आप कंटिन्यू गेम खेलते रहिए, जिसका दस रेफरेंस नहीं भी हुआ है ट्राई कीजिए करने का, और नहीं भी हुआ है तो कोई बात नहीं। जैसे हो सकता है किसी कोई तीन फोन यूज कर रहा है तो दो में हो गया होगा, शायद एक का नहीं हो पाया होगा, क्योंकि पहला ही फोन में जो मेन फोन है उसमें ही सब ज़्यादा से ज़्यादा रेफर कर दिए होंगे, तो दस मिलना भी शायद अभी आ, इस टाइम में मुश्किल ही होगा। तो इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, इसको लाइटली लीजिएगा, सबको वही मैं बोलना था। हाँ, और फ्यूचर में हो सकता है अभी ऐसा नोटिस आया है, हो सकता है alex sir दयालु है, हो सकता है, अ, भी, कभी भी फिर वो अनपावर ऊपर के भी सबको मिल जाए। तो ये तो सब एक नोटिफिकेशन आया है, उसको हमको फॉलो करना पड़ेगा। बाकी अभी दो तारीख के बाद ही पता चलेगा कि दस जन को रेफर कंपलसरी है कि नहीं। तो यही मैं बोलना था। और जैसा दोस्तों राहुल सर ने बताया कि कैसे प्लानिंग करना है, हमको खुद को ही प्लानिंग करना पड़ेगा, आ, कैसे हमको आगे बढ़ना है, कैसे फ्रीजिंग करना है, कैसे अनफ्रीज करके फिर से फ्रीज करना है। तो ये सब जो आज बताया बहुत ही अच्छा बताया गया है। तो दोस्तों उसी के हिसाब से हमको आगे बढ़ना है। तो ये मेरा अपडेट था। और राहुल सर, जैसा मेरा एक क्वेश्चन था, जैसा अभिमन्यु सर ने बताया था कुछ रिवार्ड्स का रेफरेंस का डायरेक्ट में कुछ रिवार्ड्स चल रहा था शायद, राइट? तो उसको कैसे लेना है सर? मतलब अ, जो एग्जिस्टिंग है या न्यू न्यू के लिए, या जो एग्जिस्टिंग है वो भी अगर बूस्टर पूल लेता है उसको भी हम काउंट कर सकते हैं डायरेक्ट में।
या फिर नया कोई?
देखिए सर, आपको आपको तीन नए व्यक्ति को रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है, और उनको एक सौ दस, एक सौ दस, एक सौ दस यूरो का पैकेज दिलवाना पड़ेगा, जिसकी वजह से आपको दस हजार रुपये का यानी कि एक सौ डॉलर का आपको प्रॉफिट मिलेगा हमारे यस सर की तरफ से।
ओके, सो तीन नया व्यक्ति यहीं पर, मतलब जैसे जो ऑलरेडी मेरा डायरेक्ट में है, जो गोल्ड स्पीड प्रीमियम स्पीड लिया हुआ है, हाँ, वो करने से नहीं होगा ना?
नहीं, पहला उसका परचेस होगा। नहीं नहीं, पहला उसका परचेस होगा प्रोडक्ट, रीपर्चेसिंग नहीं होगा, पहला प्रोडक्ट उसका होगा।
सर आपका वॉइस कट गया। हाँ।
मतलब Ultima business में उसका पहला प्रोडक्ट होना चाहिए।
अच्छा, पूरा न्यू रजिस्ट्रेशन ही चाहिए।
जी सर।
अच्छा अच्छा, ओके सर, जस्ट यही मैं कंफर्म करना था। ये दूसरे कस्टमर भी पूछ रहे थे तो मैं बोला मैं कंफर्म करके बोलूंगा।
जी
ठीक है सर, क्लियर हो गया सर, थैंक यू।
अच्छा, मोहम्मद हसन सर, आपका अगर कोई क्वेश्चन है तो आप जरूर पूछिएगा।
हाँ sir, good evening sir. Sir मेरा क्वेश्चन सर ये था सर, जो bull token सर पहले हम लोग को बताया गया था कि एक करोड़ गेम यूरो पे एक bull token है सर, ये पलट गया है तो सर क्या क्या करना है सर इसमें?
क्या बताया गया था? हम लोग तो हमेशा बोल रहे हैं earning per hour equal to bull token, earning per hour equal to bull token, earning per hour increase कीजिए आप सभी लोग।
सर
अभी bull token
सर वो तो इंक्रीज कर रहा हूँ सर, पहले एक, एक मैसेज आया था
क्या,
बीच में सर, मैसेज आया था कि एक करोड़ गेम यूरो पे एक bull token मिलेगा सर।
बिल्कुल एक करोड़ कैसे कन्वर्ट होगा उसके ऊपर अभी कोई अपडेट नहीं आया है, कंपनी इसको इंडिकेट करेगा। ठीक है, मैंने हमेशा आपको बोला यही सवाल है मार्केट के अंदर पे कि अर्निंग पर आवर बढ़ाएं कि गेम यूरो बढ़ाएं, कंपनी bull token देख देख देगा किस पे।
यस सर, यही सवाल है सर।
ठीक है, तो आपको मैंने बताया था एक जगह पर आप अर्निंग पर आवर बढ़ाइए, एक जगह पर गेम यूरो बढ़ाइए।
जी सर।
इस क्वेश्चन को आप बार बार मत पूछिए हमेशा।
जी।
ठीक है, और हमेशा कंपनी अर्निंग पर आवर के ऊपर ही बोल रहा है, ठीक है, कि अर्निंग पर आवर के अकॉर्डिंग ही हम लोग कन्वर्ट करेंगे।
जी। जी। जी।
तो अगर हमारे पास गेम यूरो रहेगा तो उससे अर्निंग पर आवर हम लोग कभी भी बना सकते हैं।
जी।
ठीक है, अगर हमारे पास गेम यूरो रहेगा तो अर्निंग पर आवर तो कभी भी बन, बन जाएगा, झटके में बन जाएगा।
जी जी।
लेकिन और अर्निंग पर आवर रहेगा तो गेम यूरो कभी भी बन जाएगा।
हाँ ये तो बात है सर। जी। हाँ। जी।
वो दोनों में कोई, दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट होकर काम कर रहा है, तो इसी को काम काम कीजिए यहाँ पे।
जी।
और मैंने आपको बताया हमेशा दो आईडी यूज कीजिए, एक में अर्निंग पर आवर बढ़ाइए, एक में गेम यूरो बढ़ाइए, तो आपको एक क्वेश्चन ही नहीं आएगा। जो भी अपडेट होगा आपके सामने होगा और दो सितंबर के होगा आपको।
सर हम लोग सर क्या करें सर, ये जो हम लोग ने गेम यूरो इकट्ठा किए हैं सर, इसको क्या करें सर, इसको ऑन पर और तब्दील करें कि ना करें सर इसको?
आप कितना आईडी यूज कर रहे हो?
सर मेरे पास तो एक ही आईडी बना रहा हूँ सर।
एक आईडी आप एट लेवल पे पहुंच गए?
सर पहुँच गया लेवल पे sir.
अर्निंग पर आवर दस हजार से ज्यादा हो चुका है।
Yes sir.
हाँ तो ठीक है, आप जैसा जैसा है उसको रखिए।
Yes sir.
गेम यूरो रखना चाहते हैं तो गेम यूरो रखिए, अर्निंग पर आवर बढ़ाना चाहते हैं तो अर्निंग पर आवर बढ़ाइए। अभी इसके ऊपर मेरा पास कोई जवाब नहीं है सर कि आपको क्या करना चाहिए, अर्निंग पर आवर बढ़ाना चाहिए कि गेम यूरो बढ़ाना चाहिए।
जी जी
कंपनी जो नोटिफिकेशन दिया है कि एयर ड्रॉप बहुत जल्द मिलने वाला है, हर एक टास्क पूरा करना पड़ेगा, अर्निंग पर आवर दस हजार से ज्यादा होना पड़ेगा, और हम लोग बहुत जल्द इंडिकेट करने वाले हैं कि कितना अर्निंग पर आवर, कितना bull token बराबर, कितना अर्निंग पर आवर, चाहे कितना गेम यूरो बराबर, कितना अर्न पर आवर, उसका भी अपडेट बहुत जल्द आ जाएगा हम लोगों के बीच में।
जी सर। ये एक इंच की है। जी सर। जी सर।
तो गेम यूरो आप बना के रखिए, गेम यूरो आप बना के रखिए, अर्निंग पर आवर आप कभी भी ब- बना सकते हो।
चलिए ठीक है ठीक है सर। ठीक है। जी सर। ठीक है सर, ठीक है, ओके।
दस हजार से ऊपर रखिए आप, आपको वहां पे प्रॉफिट मिल जाएगा। चलिए, हमारे बीच नाजिया मैम
ठीक है सर, ठीक है, ओके।
हैंड रेज की हुई है, और सबसे पहले मैं बधाई देना चाहता हूँ मैम को। मैम आज कल ही अपना न्यू सफायर रैंक को अचीव की है, उसके लिए बहुत बहुत बधाई मैम आपको, और मोस्ट वेलकम आपका।
दिखा दिखा दीजिए। ठीक है।
अ, नाजिया मैम मोस्ट वेलकम आपका।
Thank you so much sir. Hello everyone. मुझे कोई सवाल नहीं है सर, बस एक कंफ्यूजन है, उसको क्लियर करना है सर आपसे।
हम्म, बिल्कुल।
क्लियर ये करना है सर कि अ, जो जो आज का जो अपडेट है, गेम में जो अपडेट आया है सर, अ, उसके अकॉर्डिंग क्या ऐसा है कि पॉइंट्स में bull token भी मिलेंगे, जैसे Ultima हम लोग पॉइंट्स में लेते हैं, ऐसा कुछ है क्या सर?
हम्म।
क्योंकि उसमें जो लिख रहा है ना सर कि दस हजार मिनिमम होना चाहिए अर्न पर आवर, तो जिन लोगों के पास मिनिमम,
बिल्कुल पॉइंट bull token पॉइंट्स में मिलेगा। ऐ- ऐसा नहीं कि पूरा पूरा एक ही एक ही मिल सकता है, पॉइंट में मिलेगा, उसका पॉइंट, उसका पॉइंट, उसका पॉइंट। ठीक है, वो दस हजार इक्वल टू कितना bull token में कन्वर्ट करेगा, बहुत जल्द इंडिकेट करेगा आपको एयर ड्रॉप के सेक्शन पे।
सर जैसे कि हम लोगों ने सुना था कि एक bull token की वैल्यू वन करोड़ है, तो यानी अगर किसी के पास वन करोड़ नहीं होगा, कम होगा, तो क्या वो पॉइंट्स में खरीदेगा जैसे हम लोग Ultima खरीदते हैं, वैसा कुछ होगा क्या एयर ड्रॉप आने के बाद?
हम्म। बिल्कुल पॉइंट्स में मिल सकता है, बिल्कुल।
क्योंकि आज का जो ये इंटरफेस खुला है नया वाला, इसके अकॉर्डिंग मुझे जो समझ में आ रहा है कि इसमें लिखा है कि minimum ten thousand earn per hour होने से भी वो एयर ड्रॉप लेने के लिए कैपेबल है।
बिल्कुल पॉइंट्स में मिल सकता
तो इसका मतलब यही हुआ कि पॉइंट्स में भी दिया जाएगा जैसे Ultima ले रहे हैं। तो इसकी वैल्यू तो बहुत कम है सर, तो कैसे फिर इसको लोग लेंगे, कैसे इसको फिर ट्रीट करेंगे, इसका फिर कैलकुलेशन होगा?
है। देखिए, इस प्रकार से जो भी टास्क जिनका रहेगा, जिनका शुरू, जो शुरुआत में ज्यादा मेहनत करे उनको ज्यादा मिलेगा, जो थोड़ा सा कम मेहनत करे उनको कम मिलेगा।
जी।
यही तो सिस्टम है। और ऐसा नहीं कि पहला एयर ड्रॉप है, मुझे लगता है कंपनी इसको डिवाइड डिवाइड करके अलग अलग सेक्शन में देने वाला है।
तो सर क्या,
पहला एयर ड्रॉप, फिर दूसरा, फिर
और अभी तो सर वो चौथा वाला जो हमारा सेक्शन है वो तो खुला ही नहीं ना सर, बैटल चैंपियन, तो उसके बिना कैसे एयर ड्रॉप?
नहीं नहीं, वही तो मैं बताया कि देखिए एयर ड्रॉप, ये पहला एयर ड्रॉप कंपनी की तरफ से आ रहा है।
एयर ड्रॉप दूसरा भी आएगा, उसका भी समय निकलेगा, और तीसरा एयर ड्रॉप का भी समय लगेगा।
जी।
मुझे लगता है पार्ट बाय पार्ट करेगा, क्योंकि कंपनी को अपना एक करोड़ bull token को डिस्ट्रीब्यूट करना है। और कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है?
हम्म
गेमिंग के थ्रू ही डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो वो एक करोड़ का कुछ हिस्सा अभी जितने प्लेयर्स वेट कर रहे हैं दो महीने से, उनके साथ शेयर किया जाएगा और नए प्लेयर को और समय मिलेगा दोस्तों, मतलब कन्वर्ट करने का।
हम्म हम्म,
इस प्रकार से कंपनी का प्लानिंग हो सकता है। फिलहाल तो कोई ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जिस प्रकार से मैं सोच पा रहा हूँ, इस प्रकार से कंपनी डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है।
जी जी। ओके सर, और अगर जिन लोगों का कार्ड सारा का सारा अनलॉक हो जाएगा तो उनके लिए मुझे लगता है बैटल चैंपियन वाला कॉलम खुल जाएगा, फिर वो उसमें जाके अपना टास्क को पूरा कर पाएँगे, जैसा कि मुझे लग रहा है।
शायद ऐसा हो। और बहुत जल्द हमारे बीच बहुत सारे लोग हैं जिनका कुछ ही कार्ड बचा हुआ है। जैसे हमारे बीच त्रिनाथ वीसी सर है, उनका सिर्फ छह कार्ड अनलॉक करने के लिए बचा हुआ।
हम्म,
और मेरा लगभग आठ कार्ड अनलॉक करने के लिए बचा हुआ है। और बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे जिनका किसी का चार कार्ड, किसी का पाँच कार्ड। तो सब लोग जब अनलॉक कर लेंगे तो पता चलेगा कि क्या खुलता है कि क्या होता है। बहुत जल्द पता चलेगा।
यस सर। और सर रैंक की बात जहाँ तक है तो मैं तो अभी रूबी रैंक को चेस कर रही हूँ। इसी में एक पड़ाव आ गया सफायर का।
जी मैम।
<laughs> तो सफायर चूँकि मेरे टीम में ऑलरेडी है, तो अब है कि अब मेरा जो है क्राइटेरिया नहीं था, फुलफिल नहीं हुआ था सर, तो वो हुआ है।
जी।
तो अब मैं अब आगे के लिए, चूँकि हमारा जो है बीच में आप देख रहे हैं सर कि सब लोगों का बिजनेस डाउन हुआ था, तो उस टाइम मेरा भी स्लो हो गया था। अब स्टार्ट हुआ है, नए नए पैकेजेस अब लग रहे हैं, अब बिजनेस टीम मेंबर्स भी सारे मोटिवेट हो रहे हैं, एक्टिव हुए हैं, नए मेंबर्स भी जुड़ रहे हैं, नई कम्युनिटीज आ रही।
अभी जो मैंने प्लानिंग बताया अभी जो मैंने प्लानिंग बताया आप समझ में आया आपको?
जी।
लेट ज्वाइन में।
हम्म, हाँ सर। नहीं सर, लेट भी हो गया और बीच में एक जरूरी कॉल आ गया था सर।
हाँ, तो आप इसका रिकॉर्डिंग अगर सेव होगा आप जरूर उसको देखिएगा।
रिकॉर्डिंग आप डाल देंगे सर, मैं सुन लूँगी।
लास्ट का जो मैंने पैकेज किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट करना है उसका मैंने पूरा प्लानिंग बताया था लोगों को, अगर वो देख लीजिएगा तो कुछ क्लियर हो जाएगा आपको।
Sure sir. हम्म, बिल्कुल सर, श्योर मैं सुन लूँगी सर। हम्म,
Thank you, thank you ma'am.
बिल्कुल sir, thank you so much.
अगर और किसी का कोई भी क्वेश्चन है तो आप जरूर हैंड रेज कीजिएगा। चल, प्रणव सर है, प्रणव सर मोस्ट वेलकम आपका।
अ, जी sir good evening sir.
Good evening, good evening.
Sir अ, अभी आप इवनिंग में जो भी बताया सर बहुत अच्छा लगा और अ, वैसे ही करना है, सब डिवाइड करके हमको रखना है। तो एक्चुअली सर कुछ क्वेश्चन तो नहीं है, ज़्यादातर क्लियर है। अ, अभी बैटल बुल गेम्स का वही एक अपडेट में भी मतलब मेरा मैं इसे सोच रहा हूँ इसको कि जैसे कि वो क्राइटेरिया दिया है कि कम से कम minimum ten thousand game euro होना चाहिए अर्न पर आवर में, और ऑल टास्क कंप्लीट होना चाहिए।
जी जी। जी जी।
बाकी वो इंडिकेट करेगा, वो क्राइटेरिया है अभी कंप्लीट होने के लिए। पर मुझे लग रहा है अर्न पर आवर के हिसाब से ही कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करेगा। ये मैं कंफर्म तो नहीं बोल सकता, पर अभी गेम में वही दिखाया गया है कि अर्न पर आवर के हिसाब से ही वो एयर ड्रॉप डिस्ट्रीब्यूट करेगा, क्योंकि इधर लिखा गया है कि विल बी।
देखिए देखिए प्रणव सर, एक एक चीज मैं एक चीज मैं अभी बताना चाहता हूँ आपको। देखिए जितना भी play2earn गेम अभी तक है, ठीक है, वो अभी तक एयर ड्रॉप दिया नहीं है।
जी सर। जी सर।
जैसे हैमस्टर की बात करें, हमारा जो प्रोजेक्ट है हैमस्टर के साथ है।
हाँ करेक्ट।
अगर अगर वो अभी दे देता है एयर ड्रॉप, तो हम लोग को पता चल जाता है कि हम लोग को एयर ड्रॉप किस किस बेस पे मिलेगा।
हाँ।
तो अभी वो भी नहीं दे पाया, और हम लोग कंपनी क्या रूल बनाएगा और कैसे एयर ड्रॉप देगा, तो, तो कंफ्यूजन की बात है। सब अपने अपने माइंड से सोच रहा हूँ, मैं भी यही सोच रहा हूँ कि अर्निंग पर आवर के बेस पे ही कंपनी दे। तो अगर हमारे पास गेम यूरो जमा रहेगा तो अर्निंग पर आवर हम लोग कभी भी बना कर सक बना सकते हैं, उसमें टाइम नहीं लगेगा। लेकिन अगर गेम यूरो शायद हमारे पास ना रहे, एक करोड़ या पाँच करोड़ या दस करोड़, तो थोड़ा दिक्कत हो सकता है। इसलिए मैं बताना चाहता हूँ आप सभी लोगों को कि गेम यूरो भी थोड़ा थोड़ा बढ़ाते रहिए, सारा खर्च मत कर लीजिए अर्निंग पर आवर इंक्रीज करने के ऊपर।
हाँ, जी सर, जी सर, दोनों को पैरेलली लेना पड़ेगा। मतलब आपका सफिशिएंट गेम हीरो भी थोड़ा रखना पड़ेगा देख के, मतलब थोड़ा दिमाग लगाना है। और थोड़ा इतना अनपर और भी रखिए कि जिससे कि कुछ फ्रैक्शन में तो डेफिनेटली, अगर एक करोड़ में एक bull token था, मुझे वो टेलीग्राम का मैसेज याद है, वो वन करोड़ में वन bull token, वो वो गेम यूरो में नहीं, अर्न पर आवर, क्योंकि कंपनी पहले से बोल रहा है कि एयर ड्रॉप विल बी, मतलब जिसको भी मिलेगा आज पर द अर्न पर आवर उसके हिसाब से। तो वो जो वन करोड़ तो अर्न पर आवर कोई करेगा नहीं, अभी तक तो वर्ल्ड में कोई किया भी नहीं है। तो वो डेफिनेटली गेम पर गेम हीरो को हमको जनरेट करना है और ऑन पर आवर के हिसाब से ही हमको bull token मिले, ये मेरा, मेरा सोचना है।
नहीं नहीं।
और एक दूसरा चीज क्या है ना, अगर गेम हीरो के हिसाब से bull token डिस्ट्रीब्यूट होगा तो वो तो करोड़ों में है सभी के पास। तो bull token तो एक करोड़ ही है, तो वो तो सप्लाई धमाधम मार्केट में आ सकता है, ओवर सप्लाई हो जाएगा। तो ये मेरा सोचना है, ये गलत भी हो सकता है।
हम्म हम्म।
तो वो तो आप जैसे बोल रहे हैं कि हमको दोनों को पैरेलली रखना है, बाकी कमिंग डेज में हमको थोड़ा क्लैरिटी और मिल जाएगा।
जी सर बिल्कुल।
यही बोलना चाहते हैं। ठीक है sir, thank you.
Thank you Pranav sir, काफी अच्छा आप मैसेज दिया हमारे कम्युनिटी को, जिससे आपका बात सुन के भी लोगों को क्लियर हुआ होगा कि क्या चीज़ पे हम लोगों को फोकस करना है। बाकी मैं इनवाइट करना चाहता हूँ हमारे बीच में, अगर मेरी वॉइस निशांत सर के पास जा रही है, निशांत सर मोस्ट वेलकम आपका। दो मिनट का मैसेज आपका भी हमारे कम्युनिटी के लिए अच्छा होगा। अगर निशांत सर हमारे मेरे वॉइस आपके पास पहुँच रही है तो मोस्ट वेलकम आपका। सर आप हैंड रेज करो, है हो कहाँ? निशांत सर मेरा वॉइस आपके पास पहुँच रहा है तो हैंड रेज कीजिए आप। चलिए आशीष सर हैंड रेज किए हुए हैं। आशीष सर मोस्ट वेलकम आपका।
जी सर, एक्चुअली सर मेरा एक क्वेश्चन था कि ऑन पर आवर के हिसाब से मतलब कि मान लीजिए एक लाख ऑन पर आवर के हिसाब से आपको पॉइंट वन bull token मिले, एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
जी जी बोलिए।
और कंपनी मतलब क्या करेगा उसको, जो bull token मिलने के बाद ऑन पर आवर वहाँ से एक लाख घट जाएगा क्या, मतलब कि हट जाएगा क्या, कोई कुछ?
नहीं हटेगा नहीं, वो स्टॉप हो जाएगा जब तक अपने कार्ड को आप एक लेवल नहीं बढ़ाते हो। ठीक है।
ओके। और अच्छा समझ गया। पर सर जो कार्ड ऑलरेडी लेवल अप है, मतलब कि लास्ट सोलह लेवल पर कंप्लीटेड,
उ- उसको तो आपने विन कर लिया, उस पे फिर कोई वो रूल अप्लाई नहीं होगा जो कार्ड आपका नहीं है।
रूल अपने नहीं होगा वो तो, ऑन पर आवर चलता ही रहेगा उस कार्ड पे आपके मुताबिक।
हाँ। जी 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 जी।
ओके।
चाहे अगर गेम हीरो के ऊपर bull token नहीं दिया, ठीक है, अगर अर्न पर आवर के ऊपर bull token दिया, तो मेरे अनुसार से, मेरा समझ है, मैं बोलूँगा तो शायद आपको, आप सभी लोगों को दुख लगेगा, मतलब आप सभी लोग नाराज हो जाओगे बैटल बुल गेम से, लेकिन अगर एक lakh earning per hour equal to एक bull token कंपनी ने डिस्ट्रीब्यूट किया, तो शायद आपका अर्निंग पर आवर रीसेट हो जाएगा, मतलब खत्म हो जाएगा दोस्त।
जी जी।
ये मेरे अनुसार से मैं सोच रहा हूँ।
अच्छा अच्छा सर समझ लीजिए, सर समझ लीजिए ऑन पर आवर खत्म हो गया, जीरो हो गया समझ लीजिए, ठीक है।
हम्म।
तो एक कार्ड का लेवल मतलब कि मान लीजिए टेन, ऑलरेडी टेन लेवल पे है, दस दस लेवल पे है वो, ठीक है। तो उस कार्ड अपग्रेड होने के बाद वो मतलब कि अ, जितना ऑन पर आवर उसमें तो कुल मिलाकर दिखा रहा है उतना आएगा कि अपग्रेड करने के बाद जो कि 200 की 300 ऑन पर आवर जो कार्ड पे दिखा रहा होगा उतना आएगा?
वो फिर से स्टार्ट होगा जित, जितना पे होगा वो वहाँ से कंपनी दोबारा से स्टार्ट कर सकता है।
बात समझ पा रहे हैं ना आप? मैं
चाहे नया कार्ड और भी लेके आएगा, बैटल चैंपियन में कार्ड होगा, बैटल चैंपियन से गेम यूरो होगा, मतलब बहुत सारा और आ सकता है। लेकिन मेरे अनुसार से जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, अगर अर्निंग पर आवर के बेस पे कंपनी ने bull token दिया तो अर्न पर आवर खत्म हो जाएगा दोस्तों, आपको उसके बदले आप ले लीजिए, अर्न पर आवर हो गया। लेकिन अगर आपको गेम हीरो के बदले कंपनी bull token दिया तो फिर अर्निंग पर आवर आपका बचा रहेगा दोस्तों।
जी।
तो अब कंपनी को फैसला लेना है कि कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेगा। अभी इसके बारे में, डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में फिलहाल कोई जानकारी नहीं है। बहुत जल्द आपको इंडिकेट होगा और दो तारीख से पहले ही आपको इंडिकेट होगा कि कंपनी bull token डिस्ट्रीब्यूट कैसे कर रहा है दोस्तों, और क्या क्या टास्क होने वाला है।
जी बट बट आपने एक एक सही बात की है जो कि गेम यूरो हमको बना के रखना चाहिए, क्योंकि ऑन पर और तो कभी भी बना सकते हैं हम, गेम यूरो रहेगा।
हाँ, अर्न पर आवर हम लोग कभी भी बाई कर सकते हैं, उसमें जरा सा भी टाइम नहीं लगेगा आपको।
जी।
पूरा कार्ड बाई किया, बाई हो गया।
और एक और दूसरी दूसरी बात है सर, लास्ट बात है जो कि एयर ड्रॉप है वो लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए रहेगा क्या, कितना दिन के लिए?
नहीं नहीं, एयर ड्रॉप तो आप जब तक आप कभी भी कन्वर्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। टास्क पूरा किए, कन्वर्ट किए। अगर अर्निंग पर आवर के बेस पे ही रहना चाहिए, क्योंकि नया प्लेयर्स को भी मौका मिलना पड़ेगा। जिसको मिल गया वो शायद गेम से एग्जिट हो जाएगा, और जो नया लोग आएगा वो ऐड होते जाएगा।
जी जी जी।
इस प्रकार से देखिए बहुत सारा चीज है सोचने के लिए, तो बहुत सारा चीज सोच सकते हैं हम सभी लोग।
जी जी
अब कंपनी क्या सोच रहा है उसको मैटर करता है। मैं तो कुछ भी सोच सकता हूँ। मैं भी ये भी सोच सकता हूँ कि जो नया पुराना प्लेयर है उसके earning per hour equal equal to उसको bull token मिला, अब उसका गेम खत्म। अब नया प्लेयर आएगा, वो भी अपना अर्निंग पर आवर बढ़ाएगा, गेम हीरो करेगा और उसका भी खत्म। ऐसे करते करते हंड्रेड मिलियन का जो टारगेट है कंपनी का, ये एक करोड़ bull token हंड्रेड मिलियन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करना है, अब मुझे ही सब डिस्ट्रीब्यूट करेगा तो हंड्रेड मिलियन पास कहाँ पहुंचेगा।
जी
तो बहुत सारा चीज को देखना पड़ेगा। इसीलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई अनऑफिशियल इंफॉर्मेशन हमारे कम्युनिटी के साथ शेयर हो। तो मैं आज तक नहीं बताया हूँ कभी भी अनऑफिशियल इंफॉर्मेशन। जो ऑफिशियल आता है टेलीग्राम ग्रुप पे, जो भी आता है वही मैं शेयर करने का कोशिश करता हूँ आप सभी लोगों के साथ। और अपडेटेड रहें, ग्रुप में भी मैं शेयर करते रहता हूँ हर एक चीज, उसको भी आप फॉलो करते रहें। और बहुत जल्द पता चल जाएगा, ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है। आज हो गया इक्कीस तारीख, ग्यारह दिन बचा हुआ है। ग्यारह दिन, इतना दिन वेट कर लिए, तो ग्यारह दिन भी वेट करने में कोई दिक्कत नहीं है, आराम से वेट कर लेंगे हम सभी लोग।
जी जी ठीक है sir, thank you thank.
Most welcome Ashish sir, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका और बहुत अच्छा सलाह आप दिए। तो मैंने बताया था एक चीज, bull token से ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं करना है, कम एक्सपेक्टेशन भी नहीं करना है, मीडियम रखना है। सिंपल जैसा आप गेम खेलते हो उसी तरह से आपको रेगुलर खोलना है। जब भी आपको टाइम मिले अपना कार्ड बाई कर लो या गेम हीरो को क्लेम कर लो, कुछ भी कर लो आप, लेकिन ऐसा नहीं कि आपको करोड़पति बना देगा। ये सिर्फ मार्केटिंग है बस, मार्केटिंग की तरह ही लेना है इसको। हाँ ज्यादा सर, आपके तरफ से क्या राय है?
सर जैसा डिस्कशन चल रहा है, जैसा पहले एक बताया गया था सर, जैसे अर्न
जी। हाँ सर, आपका वॉइस कट रहा है।
अर्न आवर के ऊपर मिलेगा। जैसे अगर हम कार्ड, जैसे हम लोग, हेलो,
हम्म।
हाँ हेलो, आवाज आ रही है?
हाँ सर, आवाज आ रहा है।
हाँ, तो जैसे कार्ड का अगर हम लोग एयर ड्रॉप ले लेते हैं, जैसा कि पहले बताया गया था एग्जाम्पल में, कोई कार्ड का हम लोग मान लीजिए दस कार्ड का ले लेते हैं, दस कार्ड का कुछ कैलकुलेशन आ रहा है कितना अनपावर हो रहा है, उसके बेसिस में अगर एयर ड्रॉप ले लेते तो वो फ्रीज हो जाएगा, बाकी कार्ड चलते रहेगा।
जी।
तो जो कार्ड का हम लोग ले लेंगे उसका एयर ड्रॉप मिल जाएगा। एयर ड्रॉप मिलने के बाद फिर वो कार्ड को अपग्रेड करना पड़ेगा, तब फिर वो अनपावर चालू हो जाएगा। तो ऐसा ही पहले बताया गया था,
जी सर।
यही मैं अपडेट देना चाहता था। अनपावर ऊपर, अनपावर आवर के ऊपर ही मिलेगा, लेकिन कार्ड को अपग्रेड करने के लिए तो फिर हम लोग को गेम हीरो चाहिए ना, तो गेम हीरो इसलिए जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। बाकी अगर हम लोग, हाँ सर, बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन अगर हम लोग बेटा के ऊपर डिस्कशन शुरू करेंगे तो पता चलेगा कि बारह बज गया, लेकिन फिर भी उसका ऊपर निष्कर्ष नहीं निकला।
यही होगा मेरा ख्याल से, यही लग रहा है। <laughs>
तो दस बज चुके होंगे, मीटिंग एंड अप होने का समय हो चुका है दोस्तों।
नहीं निकला। करेक्ट।
तो मैं चाहता हूँ आप सभी लोग से अलविदा लेना। मिलते हैं हम लोग कल।